दोस्तों, आज हम बात करेंगे यदि आप IBS से परेशान हैं, यानी IBS का फुल फॉर्म होता है irritable bowel syndrome. और इस वीडियो को यदि आपने अंत तक देख लिया तो आज के बाद यदि आप दवा ले रहे हैं तो आप दवा बंद करने पे मजबूर हो जाएंगे। IBS से जो व्यक्ति परेशान होता है वो काफ़ी लंबे समय से दवा खाते रहता है और बहुत महंगे से महंगे दवा का भी सेवन करता है और बड़े से बड़े डॉक्टर के पास भी जाता है, फिर भी उनकी समस्या जहाँ होती है वहीं रह जाती है। बहुत सारे कॉल आते हैं कि मैंने पाँच साल से दवा खा रहा हूँ, कोई कहता है दो साल से खा रहा हूँ, लेकिन समस्या जस के तस रह जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए ताकि आप भी यदि इस समस्या से परेशान हैं तो आप बिना दवा का इसको घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं, इस पे हम विस्तार चर्चा करेंगे। अब हम शुरू करते हैं कि IBS का फुल फॉर्म मैंने बता दिया है, irritable bowel syndrome. लेकिन IBS जिस पेशेंट को होता है, जिसको संग्रहणी या ग्रहणी रोग बोलते हैं, यदि जिस पेशेंट को ये IBS हो, हर पेशेंट में अलग-अलग लक्षण देखने को मिलता है। शुरू करते हैं सबसे पहले कब्ज से। बहुत सारे पेशेंट ऐसे बताते हैं कि हमको लंबे समय से कब्ज है और लंबे समय से कब्ज है तो उसके लिए महंगे से महंगे दवा खाते हैं, फिर भी उनका कब्ज दूर नहीं होता है। और एक समय ऐसा आता है कि जब दवा वो खाते हैं तभी उनका पेट साफ होता है, अन्यथा बिना दवा कभी पेट साफ नहीं होता है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट बताते हैं कि दो दो दिन तक यदि हम दवा ना लें तो दो दिन तीन दिन तक हम शौचालय जाते ही नहीं। मेरी हमारा मजबूरी है हमको कॉन्स्टिपेशन का दवा लेना। तो पहला लक्षण दिख गया, मतलब बहुत सारे मरीज में कॉन्स्टिपेशन होता है, एक लक्षण ये हो गया। दूसरा लक्षण ये होता है कि बहुत सारे पेशेंट का जब हम काउंसलिंग करते हैं तो बहुत सारे पेशेंट ये बताते हैं जिनको IBS होता है कि जब भी वो खाना खाते हैं और खाना खाने के तुरंत बाद उनको शौचालय जाना पड़ता है। उसके पहले भी जाते हैं लेकिन खाना खाने के तुरंत बाद उनको लग जाता है और वो तुरंत शौचालय की ओर जाते हैं। और जब भी वो रिपोर्ट करवाते हैं, बड़े से बड़े डॉक्टरों के पास जाते हैं, रिपोर्ट बिल्कुल कुछ नहीं आता है, फिर भी उनकी समस्या बनी रहती है। इसके लिए महंगे से महंगे दवा खाते रहते हैं, जो कि समस्या कुछ है ही नहीं। तीसरा लक्षण पेशेंट में देखा गया है यदि IBS होता है तो बहुत सारे पेशेंट को ये देखा गया है कि लंबे समय से उनको भूख नहीं लगता है, यानी खाना खाने की इच्छा नहीं करता है। तो यह IBS का लक्षण नहीं है, ऐसे पेशेंट बताते हैं। IBS का लक्षण ये है कि खाना खाने के बाद आपका पेट फूल जाना, ये भी IBS का लक्षण होता है। लेकिन भूख न लगना एक, एक दूसरा कारण है, इस पे भी हम एक वीडियो आपको विस्तार से देंगे।
तो इसमें क्या होता है, पेशेंट को जब भी खाना खाते हैं उनका पेट फूल जाता है और खाना खाने के बिल्कुल मन नहीं करता है और गैस बनने लगता है, तो ये भी एक लक्षण है। बहुत सारे पेशेंट में ये होता है कि वो उनके पेट में हमेशा मरोड़ रहता है, लेकिन जब भी रिपोर्ट करवाते हैं तो उसमें देखते हैं कि रिपोर्ट कराने के बाद कुछ नहीं दिखता है, रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल आता है। तो ये भी एक IBS का लक्षण हो सकता है। देखिए, IBS का फिक्स कोई लक्षण नहीं है जो हम आपको बता दें और यदि वो लक्षण आपको दिखे तो आपको समझ में आ जाए कि IBS है। सभी मरीज पे अलग-अलग लक्षण देखने को मिलता है और इसको हम लोग लक्षण के देखकर ही इलाज करते हैं। देखिए, IBS यदि अब हम बात करते हैं कि यदि आपको IBS को ठीक करना है, यानी संग्रहणी ग्रहणी रोग को ठीक करना है, तो इसका सही इलाज क्या है। देखिए दोस्तों, यदि आप IBS से परेशान हैं तो इसका सही इलाज एक ही है कि खान पान और दिनचर्या में बदलाव, यही सही इलाज है। यदि आपको विश्वास नहीं होता है कि यदि हम खान पान को बदले तो हमारा IBS ठीक हो जाए, तो आप महंगे से महंगे दवा खाते रहेंगे, फिर भी ठीक नहीं होगा। बहुत सारे लोग खा रहे हैं, कहीं हो सकता है आप भी खा रहे होंगे, वीडियो देख रहे हैं तो। तो इसका सही इलाज खान पान ही है। लेकिन खान पान में क्या होता है, दो तीन चीज़ ऐसे होते हैं, जैसे कि बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको गेहूं से एलर्जी होता है, बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको दूध से एलर्जी होता है, यानी फूड एलर्जी। और फूड एलर्जी यदि आपको है तो जब तक इसको अवॉइड नहीं करेंगे, मतलब छोड़ेंगे नहीं, तब तक ये समस्या आपका जाएगा नहीं। मान लिया जाए कि एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, मान लिया जाए आप गे-, आपको गेहूं से एलर्जी है और आप गेहूं की रोटी खा रहे हैं, तो जब गेहूं की रोटी खा रहे हैं तो यदि ये समस्या हो रही है, एलर्जी है, तो आपका समस्या कभी ठीक नहीं होगा। आप दवा महंगे से महंगे दवा खाएंगे फिर भी ठीक नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको पकड़ना पड़ेगा, ये इसमें आपको देखना पड़ेगा कि हम जो चीज़ ले रहे हैं क्या हमारा शरीर उस टाइम किस तरीके का फंक्शन किया है। यदि आपने रोटी खाया और उसके बाद पेट में मरोड़ होने लगा, दस्त होने लगा या और भी बहुत सारे सिम्टम दिखाने लगते हैं पेशेंट के ऊपर, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि गेहूं की रोटी हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक है। यदि कोई व्यक्ति दूध पीता है और दूध पीने के बाद, यानी दूध से एलर्जी है किसी को, दूध पीने के बाद पतला दस्त होने लगा, पेट फूल गया या गैस बनने लगा, तो उस पेशेंट को समझ में आ जाना चाहिए कि दूध हमारे शरीर के लिए नहीं है, मतलब दूध हमारा जो शरीर है दूध को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। यानी आपको दूध से एलर्जी है तो आपको दूध हमेशा के लिए बंद कर देना चाहिए और दूध और दूध से बने सामान को भी बंद कर देना चाहिए। तो ये इस, इस तरीके से यदि आप अवॉइड करते जाएंगे कुछ चीज़ों को, तो क्या होगा कि धीरे धीरे इस समस्या से छुटकारा मिल सकता है। हाँ, अब इसमें रह गई कि हम इलाज कैसे करते हैं पेशेंट का, तो हम जितने भी पेशेंट के इलाज करते हैं उसमें एक चीज़ करते हैं, सबसे पहले पेशेंट को पंद्रह दिन जो खाता है उसको हम खाने देते हैं।
जो भी खाना है, जितने बजे खाना है पेशेंट खाएगा, उसको बिल्कुल मना नहीं है। लेकिन एक डायरी और एक पेन लेकर के नोट करना है डायरी पे कि आपने किस टाइम में क्या चीज़ खाया है और खाने के बाद आपको किस तरीके का समस्या हुआ है। ये पंद्रह दिन तक का हम स्टेटमेंट लेते हैं पेशेंट का, और पंद्रह दिन के बाद हम उसमें क्या करते हैं, पेशेंट को उसको हमें जो भी लगता है कि यदि इससे इनको किसी तरह का तकलीफ हुआ है, उस चीज़ को हम बंद करते हैं। बंद करके चेक करते हैं धीरे धीरे कि ये देखते हैं कि किस चीज़ से पेशेंट को एलर्जी है, और यदि एलर्जी है तो उस जिस चीज़ से एलर्जी होता है उसको हम हमेशा के लिए बंद कर देते हैं पेशेंट को। बहुत सारे पेशेंट ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा रिजल्ट आने में समय लगता है। तो बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं कि नर्वस होकर छोड़ देते हैं। तो यदि आपको IBS है तो आपको इस तरीके से ही ठीक करना चाहिए, खान पान दिनचर्या में बदलाव करके, और कुछ ऐसे डॉक्टरों के संपर्क में होना चाहिए जो IBS पे काम कर रहे हैं, जो स्पेशल ये सारे समस्या बिना दवा का ठीक होगा। इसलिए कि पेट से जुड़ी समस्या है, इसलिए पेट की समस्या खान पान और दिनचर्या में बदलाव करके ही ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा, इसलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा। यदि दोस्त आप IBS से परेशान हैं, यदि आप ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो मैं बिना दवा का सिर्फ घरेलू उपचार और आपके खान पान में बदलाव करके हम IBS को ठीक करते हैं। तो हमारा व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या एसएमएस कर सकते हैं और आप हमारे टीम से बात कर सकते हैं, अपनी समस्या बताकर आप हमसे जुड़ सकते हैं। डायरेक्टली हमसे बात नहीं होगा, हमारे स्टाफ से बात होंगे, हमारे स्टाफ आपको कॉन्टैक्ट नंबर देंगे, उस नंबर पे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, थोड़ा लेट रिप्लाई मिलेगा, उसके लिए घबराने की बात नहीं है। काफ़ी पेशेंट होते हैं, उसके बाद ही जब पहले वाले को हम देख लेंगे उसके बाद ही आपको नंबर दिया जाएगा। तो आप यदि IBS से परेशान हैं तो आप संपर्क करें और बिना दवा का आपका इस समस्या को देखा जाएगा और ठीक किया जाएगा। इसके लिए यदि आप हमारे ब्रांच पे आना चाहते हैं तो हमारे ब्रांच पे संपर्क करें, या तो घर बैठे इलाज लेना चाहते हैं तो घर बैठे इलाज ले सकते हैं, जो व्हाट्सएप के माध्यम से जो हमारा फीस होगा वो आप पेड करेंगे और अपना इलाज खुद से लेंगे और इस बहुत जल्द इससे छुटकारा भी मिल जाएगा और महंगे से महंगे दवा खाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।